गुमला जिले के आठ PDS दुकानों को निलंबित किया गया है। जी हां, गुमला जिला के अलग अलग आठ PDS दुकानदारों को तत्काल निलंबित कर दिया गया है और उस पर कार, विभागीय कार्रवाई भी की जा रही है ताकि कालाबाजारी की गई अनाजों की वसूली हो सके। दरअसल कार्डधारी कम राशन देने की शिकायत लगातार कर रहे थे। इसकी जानकारी मिलते ही जिला आपूर्ति पदाधिकारी ने ग्रामीणों को ग्रामीणों की शिकायत को सही पाया और सभी आठ PDS दुकानों को निलंबित कर दिया है।